आपने कहवत तो सुनी ही होगी कि नेकी कर कुवे में डाल लेकिन एक और नई कहवत बनी है कि इसलाम को मजबूत कर और कुवे में डाल हमने बहुत पहले कहा था कि छोटी बच्चियां होती है उनके प्रती एक सुनत है जो 1400 साल से चली आ रही है कि जैसे ही वो बच्ची प्यूबरिटी को प्राप्त होती है उनको जवान मान लिया जाता है और उनके साथ में वही सुनत अदा की जाती है जो 1400 साल पहले पहली बार की गई थी जी हाँ दम लगा के हैसा और पौपट साहब की वो कहानी जो आप लोगों ने सुनी होगी वो सच है और हम आए दिन मस्जिदों या मदर्सों के अंदर मौलानाओं के द्वारा मासूम छोटी बच्चियों के साथ में इस तरीके के कुकर्म आए दिन देखते ही रहते हैं इसी तरीके के एक घटना हुई के 14 साल के एक बच्ची मासूम बच्ची थी जिसके पिता ट्रक चलाते थे वो घर पर नहीं थे मौलाना उसको लेकर के गया मस्जिद में वहाँ पर उसके साथ के अदुश करम उसको बनाया वहाँ पर बंदी लोगों ने इस बात की सूचना उसके पिता को दी और वो दोड़ा दोड़ा अपने गाउं वापस आया लेकिन इससे पहले कि वो मस्जिद में जाता उस मौलवी ने उठा करके उस बच्ची को कुए में फैक दिया तो उसने यहाँ पर इसलाम की सुन्नत को अदा किया इसलाम को मजबूत किया या फिर साब ही नहीं पसी जा कि एक छोटी बच्ची को कुए में फैक्ते समय वो मर भी सकती है भगवान की शुक्र से वो बच्ची तो बच गई लेकिन मौलाना वहां से फरार हो गया आप जराइए सोचेगा कि 1400 साल पूराना एक कबीलाई विधान जिसमें कि सिर्फ और सिर्फ ल गिलमे के रूप में और छोटी छोटी बच्चीों को हूरों के रूप में देखा जाता है क्योंकि ultimately इनकी किताब का जो पराकाश्था है जो चरम है उसके सब के बाद मिलना क्या है गिलमे शराब और हूर इसलिए व्यक्ति का फोकस केवल और केवल वहीं पर रहता है मरने क किसने देखा उसको पहले ही स्वाद लेने के चक्कर में छोटे मासूम बच्चों की जिंदगियां तबहा और बरबाद कर दी जाती है यहां तक काफिरों की लड़कियों को तो सूट केस में भर कर नदियों में ही फैक दिया जाता है आज एक सवाल ट्वीटर पर देखा ग और मदर से इनके दीनी केंटोनमेंट हैं जहां पर ये अपने लोगों को तैयार करते हैं लड़ने के लिए और जहां से लड़ाई आरंब होती है व्यक्ति वहीं पर जाकर के चिपता है क्योंकि ये जो स्थान है ये इनके केंटोनमेंट है यहां से ना केवल इनकी तैयारि और ये इतिहास रहा है कि जब भी ये लोग काफिरों को मार करके भाग करके कहीं पर छिपते हैं तो वो वही स्थान होते हैं दूसरी ये भी बात हो सकती है कि जब उनको गोलियां लगती हैं तो मुलाना से ये पूछने के लिए जरूर जाते होंगे कि तुम लोगों ने कहा था कि जब हम काफिरों से युद करेंगे तो उस समय पर अल्ला की सेना हमारा सैयोग करने के लिए आएगी लेकिन या फटी पड़ी है साला कोई सेना दिखाई को नहीं दे रही है ये भी जरूर पूछने के लिए वो जरूर जाते होंगे अगर उनके दिमाग का थोड़ा सा भी ढकन जालिदार टोपी से बच कर खुला हुआ होगा मस्जिदों के अंदर आतंक वादियों का छिपना और इस प्रकार छोटी छोटी मासूम बच्ची लड़कों के साथ में दुश्कर्म का होना आम बात हो चुकी है लेकिन फिर भी मुसल्मान कहता है के हम बहुत शान्ती पुरिय कौम हैं आज अगर हम उम्मत की बात करें उम्मत के कॉंसेप्ट की बात करें तो हम ये बात जानते हैं के पूरे विश्व भर में 200 करोड के आसपास मुसल्मान हैं और जिनका एक ही उद्देश है जो मैंने आप लोगों को बताया जो उनकी किताब हवा हवाई कहती है लेकिन इतने पढ़े लिखे सब्वे समाज और पूरे विश्व के अंदर इतने बड़े-बड़े साइंटिस्ट होने के बावजूद भी इस इतनी बड़ी समस्या को कोई भी गैनता से नहीं ले रहा कुछ एक देशों के अलावा जहां पर इनकी सभी पुस्तके इनके रिच्वल्स बैन करने के बाद इस पूरी कौम को ही बैन कर दिया गया है या फिर अगर कोई वहाँ पर पहुंसता भी है तो उसको नंगा करके चैक किया जाता है लेकिन भारत वर्ष एक ऐसा देश है जहां पर ये लोग सामने वाले की गरदन तो साफ कर ही देते हैं साथी साथ विक्टिम कार्ड खेलने के लिए भी चले आते हैं और इसी तरीके का विक्टिम कार्ड आज कल खेला जा रहा है आप लोगों कोई पता है कि मुक्तार अंसारी इतना बड़ा गैंक्स्टर जिसका खुद का भाई कहता है कि दो चार ऐसे गंभीर आरोप हैं जिनमें की हत्या करवा दी जाएगी ये वही मुक्तार अंसारी है जो पंजाब की जेल में अभी तक काचे काट रहा था लेकिन वीलचेयर पर बैठ कर बांदा जेल तक पहुँचा था लेकिन जैसे ही बांदा जेल में वो उत्रा अपने पैरों पर चलते हुए वो बैरक तक पहुँच गया अब आप ही सोचेगा कि इनके सरगनाओं के द्वारा इतनी बड़ी चाल केवल और केवल एक छोटे से एंकाउंटर से बचने के लिए क्या इनके साथ में इनकी किताब नहीं क्या ये शहीद होने से बचते हैं क्या ये बहतर हूरे प्राप्त करने से बचते हैं या फिर इनको उस सच्चाई के बारे में मालूम पढ़ गया है कि इन सब लोगों का पोपट ने पोपट बना दिया है दोस्तो यहीं पर बात नहीं रुखती है यति स्वामिनर सिमानन सरस्वतिजी के खिलाफ भी एक बहुत बड़ी मुहिम आज की तारिख में चलाई हुई है आज जुम्मा था और आज पूरे देश की मस्जिदों में उनके खिलाफ बताया जा रहा है कि नमाजों के बाद में इस प्रकार के दुआएं की गई कि उनको एक भयंकर मौत प्राप्त हो आप सभी को पता है कि आप चाहे बोले या ना बोले लेकिन हर काफिर के पकोड़े तले जाएंगे और उनको जहनम का इंधन बनाया जाएगा यह मैं नहीं कहे रहा हूँ यह उनकी खुद की किताब कहती है आप उस किताब के विशय में यहको खड़े ओकर के बताएंगे तो वो चहेंगा कि आप जहर उगल रहे हैं नफरत उगल रहे हैं यहीं पर इस बात को समझ जाएए कि आपने किताब को बिलकुल सही तरीके से पढ़ लिया है क्योंकि आप तो किताब की भाषा बोल रहे थे जहां पर ये बताया गया है कि काफिरों के पकोड़े तेले जाएंगे लेकिन सामने वाला उसको किताब के शब्द ना समझ कर आपके शब्द समझ लेता है तो समझ जाएए कि दिमागे दिवालीपन की आड में वो कहीं ना कहीं इस दो सो करोड लोगों की उस भीड को डिफेंड करना चाता है जिन लोगों का अंतिम उद्देश ही काफिरों को समाप्त कर बहत्तर हूर गिल में शराब के दरिया प्राप्त करना है अमानतुला खान कह रहा है कि हम इंट से इंट बजा देंगे हम सिर्फ यही कहना चाते हैं कि इतिहास एक बार उठा करके देख लीजिए शुरुवात हमेशा किसने की है और उसका अंत हमेशा किसने किया है अब की बार तुम्हारी लड़ाई किसी सरकार के साथ में नहीं बलकि एक यती के साथ में है जिसने अपने जीवन का आदा हिस्सा केवल और केवल इसलाम को समझने और समझाने में ही लगा दिया है अंतिम बात फिर से A.S.I. की खुदाई के बारे में जैसी भी लगेगी और ग्यान वापी के नीचे खुदाई तो जरूर होगी लेकिन मुसल्मानों की तडब के वो खुदाई क्यों कराई जा रही है ये बताती है के एक बार फिर से इतिहास को दोराया जाएगा, मुसल्मानों के मन में भी इस बात का पूरा पूरा भान है कि वहाँ पर एक मंदिर ही था और वहाँ पर केवल और केवल कबजा करने के बाद मस्जिद बनाई गई थी। मैंने पहले भी कहा था जमीन की खुदाई करोगे तो वहाँ पर मुसलमानों के स्कैम निकलेंगे और मुसलमानों के कागजों की खुदाई करोगे तो वहाँ पर भी बाप ददाओं के नाम में हिंदू की ही नाम मिलेंगे वैसे मैं आपको एक और जी बात बता दूँ कि अयोध्या में बनने वाली मस्जिद के लिए 16 महीने में केवल 20 लाक रुपे ही जुट पाए हैं और ये वो कौम है जो कहती है कि हमने लाल किला, ताज महल और बहुत बड़ी-बड़ी इमारते कहते हैं कि ये मुगलों ने बनाई हैं वो सभी भी हिंदू की बनाई हुई थी और उनको वहां से चुरा करके अपने नाम का ठपा लगाया हुआ है लेकिन खुदाई तो होगी और जहां पर भी खुदाई होगी वहाँ पर खुदा की खुदाई एक्सपोज होती चली जाएगी मस्जिदों के इस दुरुब्योग पर आप लोगों को क्या कहना है और क्या आप भी चाहते हैं कि इन दीनिक एंटोनमेंट्स पर सरकार का पूर्ण रूपेन नियंतरन होना चाहिए आतंकवाद को समाप्त करने हैं तू आप लोगों के पास में क्या क्या आइडियाज हैं नीचे हमें कमेंट करके अवश्य बताईएगा और ये वीडियो आपको कैसा लगा ये भी हमें जरूर बताईएगा अच्छा लगे तो सबके साथ में शेयर भी अवश्य करना मेरे संगभवली सत्य सनातन वैदीक धर्म की जय जय हिंदवन दे महातरम